चलो दोस्तों, आज हम विलेज स्टाइल में चिकन तंदुरी बनाएंगे, देखो हमने दो मूर्गे लिए इसको हम भूनेंगे, गावरान मूर्गे लिए लिए इसको भून लिया है, अब इसको ज्या करेंगे दोहेंगे अब इसको दोया है हमने अभी, अब इसको हम हल्दी लगाएंगे, अच्छे से लगाएंगे, बार में इसको दोयेंगे, अब इसको साप करेंगे, साप करेंगे, अब इसको आच्छे से साफ करेंगे, इसी तरह हम दोने मूर्गे, इसी तरह हम साप करेंगे, इसको दोने मूर्गे साप किये, कि दोनी मुझर के क्या करेंगे हम चर्या लगाएंगे कि हम मीट लगाएंगे मसला मीट लगाएंगे उसके आंदर तक जाना चाहिए इसलिए हमने हमको चर्या लगा रहा है जरूरी है कि देखो हम चर्या लगाएंगे इसको हम बानेंगे दो दो बांबू के चुट चुट डखडिये ले उसको इसी तरह बान दे अब एक बांबू की बड़ी सी लकडी ले इसको दो नी मुर्गे को डाल दे देखो एक उल्टी और एक सीधी डाल दे जिससे बांदने में अच्छा अच्छा पड़ेगा इसलिए उल्टी और एक सीधी डाल दे देखो इसी तरह और दो नी मुर्गे एक साथ बांद दे यह देशी स्टाइल नहीं यह आउटी स्टाइल है विलेश स्टाइल है इसी तरह बांद देखें बांद यह देखें बांद यह देखें बांद यह दिल्टी आए अच्छा से बांद एक शूटने रहे इसलिए इसको आच्छा पांद ना जरू एए देखिए इसको अभी बांद दिया है इसी तरह आप बांद सकते हैं अब अब मसला बना ही दोगा लसुन ले आद रख ले इसको बारिक करें और साथ में भुना हुआ प्याज ले चुले पे बुना हुआ ग्यास प्रेसी बारिक करें उसमें लागने चले आदा चम्मच हल्दी ले और हरा धनिया और उसको प्याज कांदे आदर को लसुन से बारिक करें अच्छे से उसने मिक्स करें गरम मसला में डाले थोड़ा सा आदा चम्मच बारिक करने में उसको निकालें अच्छे से उसको निकालें थोड़ा सा पाइं डाले और नमक डाल दे उसमें अच्छे से उसको मिक्स करें और मुर्गियों को अच्छे से लगा दे यह को इसी तरह अच्छे से लगा से लगषा लगषा लगपहाँ हाँ अच्छे मिक्स करें पर दोने और उसको लगा दे आये यह बाज जो पितली बाजी भी उसको लगा दे बाजी आए अच्छे दे अच्छी को लगा है यह बाज दोने बाजी में अच्छी से लगा है अब इसको क्या करेंगे अब इसको भूनेंगे कि देखर चुले पर डाल देंगे इसको हम भूनेंगे कि कि यह पूरा कबर बुल्य स्टाइल में हमने बुना होगा है इसी तरह हम उनको भूनेंगे आप इसको धीमे आच में भून सकते और इसको ऐसे भी भून सकते देखिए आमार योड़ी में आयो तो आप सब्सक्राइब करना भूलेगा इसी तरह आप भून सकते हो देखो वस्यक्राइब कर उसे तेल भगर डालनें की ज़्यों नहींकि इसमें आटेमेटिक गूंह गत्तु कि जुच पिगल जाती है उसमें तेल आटमेंटिक आ जाता है अगर उल्टा फिल्टा करके उसको अच्छे से भूनें कि यह जिन दिमियाज में उसको अच्छे से भूनेंगे अब एकदम भून गया हूँ एकदम कड़क हो गया है कि अच्छे से भून लें अब इसको निकाल लेंगे अब इसको निकाल लेंगे कि बांद आया हो चोड़ेंगे उसको निकाल लेंगे कि अजया है है हुआ है है कि कि अने को मिने निकाल ले उसको वी हुआ है हुआ है निकलने के बाद उसको अच्छे से एक पार्ट अलग करें देखो अच्छे से पका हुआ है देखेंगे अच्छे से पका हुआ है देखो एक डम अच्छे से पका हुआ है देखो एक पार्ट अच्छे से अलग हो तो हो रहा है ये को आच्छे से पका हुआ है इसका आम इस्वाद लेगा हम जो बहुत अच्छा लग रहा है एक बहुत बड़े हो गई है देखो इसको विलेज की आउटी तंदूरी चिकन तंदूरी के तरह आमने भूना है आप भी इसको इसी तरह भून सकते हो हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को जरू दबाना और लाइक करना धन्यवाद वीडियो देखने के लिए करते है कर दो आता है है कि अजय क्यों जूदर राड़ है